नमस्कार दोस्तों, फैंटेसी स्पोर्ट्स प्रोफेसर के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे fantasy tips, team preview and best Dream11 combination for Trinidad Trinbago Knight Riders. ये सीपीएल की टीम है दोस्तों, और अब इस वर्जन ऑफ सीपीएल में एटलीस्ट स्टार्ट में हम हर टीम का एक प्रीव्यू देखेंगे, कौन है वहाँ के उम्दा प्लेयर्स, कौन है बेस्ट प्लेयर्स, और फिर उनकी फर्स्ट गेम की हम फैंटेसी टीम भी आपको सजेस्ट करेंगे। तो दोस्तों इस पर्टिकुलर गेम में हम ट्रिनबागो नाइट राइडर्स के बारे में देखेंगे, जिनके कैप्टन कायरन पोलार्ड हैं, जो मुंबई इंडियंस के लिए भी खेलते हैं। इनके कोच ब्रेंडन मकलम हैं, जो ex Knight Riders, Kolkata Knight Riders के प्लेयर हैं, और इनके ओनर्स भी कोलकाता नाइट राइडर्स वाले ही हैं, जो हैं शाहरुख खान, जूही चावला और जय मेहता। दोस्तों अगर इस टीम की हम रिकैप देखें तो ये बहुत उम्दा टीम रह चुकी है, जबकि तीन बार चैंपियंस रही थी 2015, 17 और 18 में। मतलब तगड़े प्लेयर्स हैं, तगड़ा कॉन्सेप्ट है इनका, और टीम भी बहुत अच्छी बनी है। पिछले साल ये अगर थर्ड पोजीशन पर फिनिश करी थी, बिकॉज जो रेगुलर लीग स्टैंडिंग्स है उसमें आप देख सकते हो 10 मैच के अंत में ये 9 पॉइंट पर थी, क्योंकि इनका form second half of the season में काफ़ी ख़राब चला था, पर वो कुछ तो करके टॉप 4 में फिनिश कर गए थे, जिसके कारण उन्होंने अपना first eliminator game Saint Kitts के अगेंस्ट खेला था, जो थर्ड पोजीशन पर थे, उनको हराकर उन्होंने बारबाडोस के अगेंस्ट क्वालिफायर 2 खेला, जिसमें वो हार चुके थे और बारबाडोस इवेंचुअली फाइनल्स में पहुंच गई और टूर्नामेंट भी जीत गई थी। तो इनका बेसिकली अगर आप देखो तो फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा था ओवरऑल सीपीएल में, बट पिछले सीजन थोड़ा सा अच्छा नहीं रहा था। तो इनका लास्ट 5 गेम्स का फॉर्म देखो तो पिछली गेम हारी थी वो बारबाडोस के अगेंस्ट, जो क्वालिफायर 2 थी। एलिमिनेटर जो जीती थी ये सेंट किट्स के अगेंस्ट, और उसके पहले 3 लीग मैचेस भी हार चुकी थी। इनके लिए इस साल एक ये बड़ा एडवांटेज है कि सारे गेम्स इनके होम पर हो रहे हैं, जो कि है ब्रायन लारा क्रिकेट स्टेडियम, जहाँ पे नॉर्मली सीपीएल के प्लेऑफ्स वगैरह होते हैं, तो वो एक काफ़ी बड़ा एडवांटेज रहेगा इस पर्टिकुलर टीम के लिए। इनके लास्ट सीजन के रिकैप देखें हम प्लेयर स्टैट्स के बारे में, तो लेंडल सिमंस टोटल 430 रन्स बनाकर इस टीम के हाईएस्ट स्कोरर थे लास्ट ईयर, और ओवरऑल सीपीएल के भी ये सेकंड हाईएस्ट स्कोरर थे। कायरन पोलार्ड की बात करें तो उन्होंने बैटिंग में 349 रन स्कोर करे थे लास्ट टाइम, एंड अगर हम देखें तो ओवरऑल पूरे सीजन में भी वो फिफ्थ हाईएस्ट रन स्कोरर थे। कॉलिन मुनरो की बात करें तो 231 रन बनाए थे कॉलिन मुनरो ने इन 9 गेम्स, प्लस उनका रिकॉर्ड इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे काफ़ी बढ़िया है, जहां उन्होंने बहुत जम के बैटिंग करी है और लगभग 6 गेम्स में 200 से ज़्यादा रन बनाए हैं। तो इसीलिए अगर आप देखो तो कॉलिन मुनरो भी एक क्रिटिकल प्लेयर हो जाएंगे इस पर्टिकुलर फिक्सर के लिए। ओवरऑल भी उनका रिकॉर्ड सीपीएल में काफ़ी अच्छा है, जहां 1500 से ज़्यादा रन उन्होंने बनाए हैं। बाकी आप जैसे देख सकते हो डैरेन ब्रावो ने कम गेम खेली थी बिकॉज इंजरी के दौरान, इंजरी की वजह से वो बाहर थे काफ़ी टाइम तक। नारायण भी कम गेम्स खेले थे, और नारायण दोस्तों अभी के दौर में ओपन नहीं करते हैं इनिंग्स, तो वो एक थोड़ा सा ध्यान देने लायक एक पर्टिकुलर स्टैट है। यदि वो ओपन करते हैं तो अपने को टॉस पे वो पता चल जाएगा और अकॉर्डिंगली हमारी टीम की स्ट्रैटेजी चेंज हो सकती है। की स्टैट्स की बात करें बॉलर्स में तो खाई पी जिमी नीशम इनके टॉप विकेट टेकर थे 11 विकेट्स के साथ।
पर वो ये साल अवेलेबल है नहीं। खाई पियर इनके सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर थे along with Ali Khan. Pierre एक स्पिनर हैं, अली खान पेस बॉलर हैं, दोनों बहुत उम्दा करे थे दस दस विकेट के साथ। Sunil Narine seven wickets last time around, but again उन्होंने बहुत कम मैचेस खेली थी। ड्वेन ब्रावो जैसे आप देख सकते हैं दोस्तों हार्डली कुछ बॉलिंग करी थी बिकॉज इंजरी के थ्रू वो बाहर थे मोस्ट ऑफ द टूर्नामेंट के लिए। इनकी अगर स्क्वाड देखें तो मोटा मोटा सेम स्क्वाड है like last year, except for Jimmy Neesham शायद अवेलेबल नहीं है इस पर्टिकुलर सीजन में। तो काफ़ी तगड़े नेम है ऑन पेपर और one of the best team इसको मानी जा सकती है। एक्सपेक्टेड इलेवन की बात करें तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर गेम में लेंडल सिमंस और कॉलिन मनरो ओपन करेंगे। थर्ड पे डैरेन ब्रावो या वेबस्टर होंगे, फिर टिम साइफर्ट जो न्यूजीलैंड के कीपर हैं, कैरन पोलार्ड, फिर ड्वेन ब्रावो, सुनील नारायण इनके दो ऑलराउंडर्स हैं तगड़े वाले, फिर खाई पियर, अली खान, फवाद अहमद और जेडन सील्स। फवाद अहमद एक स्पिनर हैं इस पर्टिकुलर टीम में। की प्लेयर्स की बात करें दोस्तों तो कॉलिन मनरो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जैसे हमने कहा था सीपीएल में रिकॉर्ड उनका काफ़ी बढ़िया सॉरी बढ़िया रहा है, स्पेशली इस पर्टिकुलर ग्राउंड पर। लेंडल सिमंस लास्ट ईयर के सेकंड हाईएस्ट स्कोरर थे, बहुत ही उम्दा बैट्समैन हैं और उनको अपनी टीम में हमने ज़रूर लेने की ट्राई करना है। ड्वेन ब्रावो सबको पता है ये चैंपियन क्या कर सकता है with the bat and with the ball. शायद अभी उनकी बैटिंग इतनी ज़्यादा खास आती नहीं है, बट बॉलिंग के साथ स्पेशली इन डेथ ओवर्स बहुत ही उम्दा पिक है। तो और ये प्लेयर सीपीएल में हाईएस्ट विकेट टेकर है 97 विकेट्स के साथ, ओवरऑल टी ट्वेंटी में 497 विकेट्स पे है। तो दोस्तों इसको सिर्फ तीन विकेट्स चाहिए सीपीएल में 100 विकेट टच करने के लिए और ओवरऑल टी ट्वेंटी सिनेरियो में 500 विकेट्स लेने के लिए, तो बहुत ही क्रिटिकल प्लेयर है। प्लस अगर ये लोग अगर नाइट राइडर्स बॉलिंग फर्स्ट करते हैं तो ब्रावो का आपकी टीम में होना मस्ट हैव है, बिकॉज डेथ में ये बॉलिंग करेंगे। Kieron Pollard again influential player, इनके कैप्टन हैं। बैटिंग इनकी थोड़ी सी नीचे आती है बट जब भी आती है ये धुआं मचा देते हैं वहाँ पे। लास्ट ईयर के टॉप फाइव स्कोरर्स में भी थे, इस साल आपको उसको पिक करना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली अगर कायरन अगर कायरन पोलार्ड की टीम जो है नाइट राइडर्स बैटिंग फर्स्ट कर रही है तो बॉल फर्स्ट में Dwayne Bravo much better pick, bat first में कायरन पोलार्ड। सुनील नारायण एक बहुत उम्दा बॉलर, स्पेशली इनकी स्पिन से काफ़ी लोग you know bold हो जाते हैं, स्टंप हो जाते हैं, तो उनको अपनी टीम में ज़रूर रखना है। और फवाद अहमद भी एक बहुत अच्छे पिक हैं, स्पिनर हैं, पर इस पर्टिकुलर ग्राउंड पे भी अच्छा खासा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। बजट पिक्स की बात करें तो टिम साइफर्ट कीपर हैं, एक्सप्लोसिव बैट्समैन है, तो अगर हम निकोलस पूरन को इस पर्टिकुलर गेम में नहीं अगर अफोर्ड कर सकते हैं तो साइफर्ट एक अच्छा ऑप्शन है। अली खान और खाई पियर दोनों बजट पिक्स हैं एट क्रेडिट्स के, पर अच्छी खासी विकेट दे जाते हैं और इनको भी अपनी टीम में हम जरूर कंसिडर कर सकते हैं। सजेस्टेड Dream11 team की बात करें दोस्तों तो हमने यहाँ पे पूरन, मनरो, सिमंस और ब्रैंडन किंग इन चार प्लेयर्स को लिया हुआ है। पूरन सबको पता है कितना एक्सप्लोसिव बैट्समैन है, पर थोड़ा चार या पाँच पे बैटिंग करता है। अगर आपको क्रेडिट बचाने हो तो आप यहाँ टिम साइफर्ट को ले सकते हो, जैसे हमने कहा था, और हमने बैट्समैन में रॉस टेलर को ड्रॉप किया है। फाइनली हम किसको लेते हैं वो काफ़ी डिपेंड करेगा कि टॉस का सिनेरियो क्या होता है। तो हमारी final lineup along with captain vice captaincy pick जानने के लिए आपको हमारा वीआईपी क्लब ज्वाइन करना होगा, जिसको ज्वाइन करने के लिए आप यहाँ दिए गए नंबर पर हमें टेलीग्राम या व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। अगर हम ऑलराउंडर्स की बात करें आप दोस्तों, तो ऑलराउंडर्स में हमने अभी फिलहाल के लिए ड्वेन ब्रावो, कायरन पोलार्ड, नारायण और हेमराज, इन चार प्लेयर्स को लिया हुआ है। यहाँ पे क्रिस ग्रीन जो गयाना के कैप्टन है उनको फिलहाल हमने ड्रॉप किया हुआ है, but depending on the toss scenario possible है कि हम उसको अंदर लेके आ सकते हैं in place of either Dwayne Bravo और कायरन पोलार्ड, डिपेंडिंग ऑन कौन बैटिंग फर्स्ट कर रहा है और कौन बॉलिंग फर्स्ट कर रहा है। हेमराज एक अच्छे ऑलराउंडर हैं, उनके पापा हम सब जानते हैं चंद्रपॉल हेमराज, चंद्रपॉल शिवनारायण चंद्रपॉल, जो बहुत उम्दा बैट्समैन रहे हैं। हेमराज बैटिंग भी कर लेते हैं, ओपन करते हैं और बॉलिंग भी थोड़ी खासी कर लेते हैं। तो फाइनली ये हमारी ऑलराउंडर्स वाली पिक होगी। बॉलर्स की बात करें तो खाई पियर, अली खान और इमरान ताहिर, ये तीन प्लेयर्स को हमने पिक किया हुआ है बिकॉज बजट इशू है। Imran Tahir brilliant bowler, second highest wicket taker थे लास्ट ईयर, 16 विकेट ली थी इन्होंने और इस गेम में भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। In fact captaincy vice captaincy pick भी आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। तो फाइनली क्या हम उसको हमारी टीम में लेंगे, नहीं लेंगे, क्या करेंगे, वो जानने के लिए आपको हमारा वीआईपी क्लब ज्वाइन करना होगा, जो ज्वाइन करने के लिए यहाँ दिए गए नंबर पे आप हमें टेलीग्राम पे पिंग कर सकते हैं या व्हाट्सएप पे पिंग कर सकते हैं और हम आपको बना देंगे स्टेप बाय स्टेप कैसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आए दोस्तों तो उसको लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम जल्द मिलेंगे आपसे कई और फुटबॉल और क्रिकेट गेम्स की Analysis के साथ। धन्यवाद।